हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव होने पर भी प्रेगनेंसी होती है। ये हमारे कई व्यूवर्स का सवाल होता है कि मैम हमारा पीरियड मिस हो गया, प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखा तो नेगेटिव आ रहा है, तो अभी क्या मैं प्रेग्नेंट हूँ या मेरे पीरियड किसी और वजह से डिले हुए हैं। तो इसी के बारे में आज हम डिटेल में जानेंगे। देखिए, प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव कब आता है, प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव आने के मुख्य कारण क्या होते हैं। जैसे कि आपका पीरियड मिस हुआ तो आपने तुरंत से प्रेगनेंसी टेस्ट करके देख लिया, या फिर आपने जो प्रेगनेंसी टेस्ट किया अर्ली स्टेज में, यानी कि आपकी प्रेगनेंसी अर्ली प्रेगनेंसी है और आपने प्रेगनेंसी टेस्ट काफ़ी जल्दी कर लिया, तो इस कारण भी कई बार प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव आता है या बिल्कुल लाइट लाइन आती है। अगर आपके प्रेगनेंसी टेस्ट में लाइट लाइन आती है तो आपको चार से पाँच दिन का और इंतज़ार करना है, उसके बाद में फिर से प्रेगनेंसी टेस्ट को रिपीट करके देखना है। और एक बात और मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि लोगों का सिर्फ यही सवाल होता है और लोगों को यही पता होता है कि हम सिर्फ मॉर्निंग में ही प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं या करना अच्छा होता है। तो ये मॉर्निंग का प्रेगनेंसी टेस्ट कब अच्छा होता है? जब तक आपकी प्रेगनेंसी डेढ़ महीने की या छः हफ्ते की रहती है तब तक आप प्रेगनेंसी टेस्ट मॉर्निंग में करें तो सही रिजल्ट मिलता है। पर जैसे आपकी प्रेगनेंसी आठ हफ्ते की हो गई, बारह हफ्ते की हो गई, उसके बाद में आप एनी टाइम दिन में, शाम में, सुबह में कभी भी प्रेगनेंसी टेस्ट करेंगे, आपका प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव ही आएगा। ओके, अभी हम दूसरा कारण जानते हैं कि हो सकता है आपने जो प्रेगनेंसी टेस्ट kit use की, यूपीटी कार्ड यूज़ की, वो ख़राब हो, अच्छी ब्रांड की नहीं हो, या फिर वो एक्सपायर हो सकती है, या फिर आप जिस तरीके से कर रहे हैं वो तरीका आपका गलत है। जैसे कि इसको करने का सही तरीका क्या होता है, इसमें आप जैसे ओपन करेंगे तो एक टेस्ट कार्ड निकलती है और एक ड्रॉपर निकलता है। तो टेस्ट कार्ड में जो एक विंडो होती है या फिर जिसको हम बोलते हैं कि एक गड्ढा बना हुआ रहता है, उसमें तीन बूंद यूरिन डालनी होती है और उसके बाद में आपको पाँच मिनट इंतज़ार करना होता है। पाँच मिनट में रिजल्ट बिल्कुल क्लियर हो जाता है कि नेगेटिव आ रहा है कि पॉजिटिव आ रहा है। कई लोग ये गलतियां करते हैं कि जैसे उनने तीन बूंद यूरिन डाला, अब तीन बूंद यूरिन डालने के बाद में उनने दो से तीन मिनट इंतज़ार किया, हो सकता है उनको एक ही लाइन दिखी, तो आ, क्या करते हैं लोग, फिर से उसमें यूरिन डाल देते हैं। कई लोग उसको निकाल के खोल करके उसमें नाखून से खुरच भी देते हैं और फिर बोलते हैं कि हमें तो दो लाइन दिखाई दे रही है। तो ये जो तरीका है आपका ये बिल्कुल गलत है और इस तरीके को हम कभी भी सही नहीं मान सकते हैं।
साथ ही में या तो आपने प्रेगनेंसी टेस्ट कार्ड ला करके फ्रिज में रख दी या ऐसे रूम में रख दी जहाँ हीटर शुरू था आपका, यानी कि जो कमरा ज़्यादा गर्म था उसमें रख दिया, तो कई बार उस कारण से भी हमारी प्रेगनेंसी टेस्ट में रिजल्ट गलत हो सकता है। अभी हम देखते हैं कि आपकी प्रेगनेंसी टेस्ट का रिजल्ट नेगेटिव आ रहा है पर आपका पीरियड मिस है और प्रेगनेंसी के सिम्टम्स आपको आ रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या बेटर रहता है आपके लिए। ऐसी कंडीशन में अगर हम पेशेंट को बोले कि आप अल्ट्रासाउंड करवा ले, तो हर पेशेंट के लिए पॉसिबल नहीं होता है कि मैम या तो हम ऐसी जगह में रहते हैं कि हमारे यहाँ अल्ट्रासाउंड अवेलेबल नहीं है, हमें बहुत दूर जाना पड़ता है और ऐसा हम मैनेज नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे में आपको क्या करना है कि एक हफ्ता और रुकना है। अगर एक हफ्ते के बाद में भी आपका प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव आता है तो फिर ऐसी कंडीशन में आप फिर आपको बीटा एचसीजी टेस्ट करवा के देख लेना चाहिए। ये बीटा एचसीजी टेस्ट एक नॉर्मल टेस्ट होता है जो कि ब्लड के थ्रू होता है और आपको ज़्यादा देर रुकने की, ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत भी नहीं होती है, क्योंकि पैथोलॉजी हर जगह अवेलेबल होती है और आप हर एक पैथोलॉजी पे जहाँ ये सर्विस अवेलेबल है आप वहाँ पे करवा पाते हैं। तो उससे हम इजीली पता कर सकते हैं कि आपको कितने वीक की प्रेगनेंसी है और रियल में प्रेगनेंसी है या नहीं है। अगर आपको ये पता चल गया कि आपको रियल में प्रेगनेंसी है, प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव आ रहा है, तो हो सकता है कि आप प्रेगनेंसी काफ़ी अर्ली स्टेज में है, बहुत कम टाइम की प्रेगनेंसी है, चार हफ्ते की, पाँच हफ्ते की, पाँच हफ्ते तक नॉर्मली प्रेगनेंसी टेस्ट में शो होने लग जाता है, क्योंकि पाँच हफ्ते में बीटा एचसीजी हार्मोन्स का लेवल हमारी बॉडी में काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। अभी हमारा सबसे मुख्य सवाल रहता है पेशेंट का कि मैम हमारा पीरियड मिस हुआ है, प्रेगनेंसी के सिम्टम्स भी नहीं आ रहे और प्रेगनेंसी टेस्ट भी नेगेटिव है, तो ऐसी कंडीशन में क्या पीरियड लाने के लिए हमें एबॉर्शन पिल्स का यूज़ करना चाहिए? तो ऐसी कंडीशन में आपको प्रेगनेंसी टेस्ट का रिजल्ट देखते हुए और ना ही कोई प्रेगनेंसी के सिम्टम्स थे तो आपको एबॉर्शन पिल्स का यूज़ नहीं करना है। अगर आपको कोई डाउट है, आप क्लियर नहीं कर पा रहे कि मैं प्रेग्नेंट हूँ या नहीं हूँ, या आपने दो से तीन प्रेगनेंसी टेस्ट करके देख लिए और हर एक प्रेगनेंसी टेस्ट कार्ड में आपका रिजल्ट नेगेटिव है, तो आपका प्रेगनेंसी नहीं है। आपको ऐसी कंडीशन में डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए ताकि डॉक्टर आपको अच्छे से समझा पाए कि आपको ये जो प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव आ रहा है इसका क्या कारण है और आपके पीरियड क्यों डिले हुए। क्योंकि पीरियड डिले होने के कई कारण होते हैं, जैसे कि हार्मोन इनबैलेंस, ब्लड की कमी, पीसीओडी, पीसीओएस, थायराइड या फिर मानसिक तनाव। इन कारणों से भी आपके पीरियड डिले हो जाते हैं, जिसको हम नॉर्मल मेडिसिन से देख करके यानी कि हार्मोनल मेडिसिन से देख करके पीरियड ला सकते हैं।
क्योंकि अगर ऐसी कंडीशन में यानी कि आपको प्रेगनेंसी नहीं है फिर भी आपने Abortion पिल्स खा ली यानी कि use कर ली, Abortion पिल्स में नॉर्मली पाँच गोलियाँ आती है, अगर आपने वो पांचों टैबलेट खा ली और आपको प्रेगनेंसी नहीं थी तो वो क्या काम करेगी? ओनली आपको पेट दर्द होगा, वाइट डिस्चार्ज होगा और पेट दर्द बंद भी हो जाएगा, ना ही आपका पीरियड आएंगे। तो ऐसी टैबलेट खाने से कोई मतलब नहीं है। अगर आपका प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव है, प्रेगनेंसी नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में हार्मोन्स की मेडिसिन दे करके आपके पीरियड लाए जा सकते हैं। तो आपको बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। अभी हम देखते हैं कि आपका प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव है पर बीटा एचसीजी हार्मोन्स पॉजिटिव आ रहा है, यानी कि बीटा एचसीजी हार्मोन्स में ये आ रहा है कि आपकी प्रेगनेंसी छः हफ्ते की है, पाँच हफ्ते की है, तो ऐसी कंडीशन में भी आपको पहले डॉक्टर से कंसल्ट करना है, यानी कि डॉक्टर से बात करना है कि हमारा प्रेगनेंसी टेस्ट तो नेगेटिव आ रहा है पर हमारे बीटा एचसीजी हार्मोन्स का लेवल काफ़ी बढ़ा हुआ है, वो बता रहा है कि पाँच से छः हफ्ते की प्रेगनेंसी है, तो ऐसी कंडीशन में क्या हम Abortion पिल्स ले सकते हैं? तो हाँ, ऐसी कंडीशन में अगर आपकी कंडीशन को देखते हुए प्रेगनेंसी टेस्ट अगर नेगेटिव है, बीटा एचसीजी हार्मोन्स का लेवल पॉजिटिव आ रहा है, तो फिर ऐसे में अल्ट्रासाउंड किया जाता है। अल्ट्रासाउंड के बाद में आपको सजेस्ट कर सकते हैं कि हाँ, आप Abortion पिल्स ले सकते हैं। इसी कंडीशन में एक बार आपको लैब पे भी प्रेगनेंसी टेस्ट करवा के देख लेना चाहिए ताकि आपको जो रिजल्ट मिले वो एक्यूरेट मिले, क्योंकि हो सकता है आप और कुछ नई गलती कर रहे हो जो हम लोगों को पता नहीं हो प्रेगनेंसी टेस्ट करते टाइम। तो आपको ये सब चीज़ों से और ये गलत तरीके अपनाने से आप बच सकते हैं। तो आशा करती हूँ कि आपने इस वीडियो के माध्यम से जाना है कि प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव होने के बाद भी क्या प्रेगनेंसी हो सकती है और प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव होने पर भी पीरियड लाने के लिए हमें क्या-क्या तरीके अपनाने चाहिए। ये वीडियो देखते समय आपके मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट्स करके आप हमसे पूछ सकते हैं। अगर आप आपके डॉक्टर से कंसल्ट नहीं कर पा रहे तो हमारी भी ऑनलाइन सर्विस अवेलेबल है, आप अपॉइंटमेंट बुक करके हमसे भी बात कर सकते हैं ताकि ना आपको घर से बाहर जाना, ना कोई परेशानी झेलना। धन्यवाद।